हेलो फ्रेंज माई नेम इस आश्वरतन वेलकूम तो माई चानल एथिकल हर्स्ट इस वीडियो में हम वीडिटर के नेक्स पार्ट कम्रीट करेंगे तो मैं फाइल उपन कर लेता हूं तो ठीक है अब इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कट कोपी और पेस्ट करना वीडिटर के जिखा तो यह वह आपार्ट करना अब करना तो इससे पहले वीडियो में अपको डिलीट ना बता था वहीं से कट करना है तो वही हम चीज अगर मैं डबल डी प्रेस कर दूंग वह समझ लिए ककट करना ही हो गया अब मैंने कट कर दिया मतलब कट बफर में चला गया बफर हमारी एक मेमरी है जो कि temporary data को hold कर करके रखते है अब मैंने डावल डी प्रेस किए यहां पर यहां पर यहां पर पूरी को थी अब यहां पर आने के बात मुझे क्या करना है अब मैं यहां पर paste करना है ठीक है मैंने cut तो कर लिए double D से double D से मेरी पूरी line cut होती थी मतलब तो delete होती थी तो वह delete और cut same command से होती है अब मुझे यहां भी पेस्ट करनी है तो मैं simply अगर हो एक lower case P को प्रेस करूँगा मतलब की जो small P होता है उसको मैं प्रेस करूँगा तो वो line 14 पे जहां मेरा cursor था उसके नीचे वाली line पे वो print करेगा ठीक है अब मैं इसको undo करता हूँ और अभी मेरा cursor line 14 पे ठीक है अगर मैं upper case P मतलब capital P press करूँगा तो वो मेरा line 14 के उपर करेगा मतलब जिस line पे मेरा cursor होगा उसके just loop पर वाली line पे मेरा capital P अगर मैं press करता हूँ तो वो पहाँ पे paste कर देगा अब मुझे paste करना आ गया अब मुझे cut करना पता है जैसे dw हम करते थे तो एक word delete उता था तो मतलब delete होना मतलब इसमें dw करेंगे तो cut हो गया ठीक है cut or delete same हो गया अब main मुझे सीखना है आप पे copy करना और dw जैसे follow करते थे न हम पूरा इसलिए पहले वीडियो में जैसे भी हमने पूरे dw सीखा कि word को कैसे करना है तो end of line तक कैसे हमें delete करना हो सारा cut और paste में चलेगा अब ऐसे हम copy करने तो copy करने के लिए command होती है y ठीक कि यह वाले line मुझे copy करने है तो मैं क्या करूंगा मैं double bar y press करता हूंगा अब मैंने double bar y press किया तो यह पूरी line copy होगा मैं लास्ट में ठीक है line 15 के बाद जो line 16 है वहाँ पे गया मैंने प्रेस करा अब आप देखे हो जिस line पे मेरा cursor था मेरा cursor यहाँ पे था line 15 के जस नीचे 16th line पे तो मैंने small वाला प्रेस किया तो उसने क्या किया line 17 पे मेरा जो भी content था वो paste कर दिया अब मुझे इससे उपर करना होता तो मैं क्या करता caps प्रेस करता ठीक है तो copy करने का हमारा y command से हम copy करते है double y से पूरी line होती है और हम इसको Linux के अंदर yanking बोलते है मतलब copy करना ठीक है yank करना तो अब इसको जैसे अब मान लीजे मुझे तीन line ने copy करने है तो same वही d जो हमारी command टी delete या cut करने की command थी वही same procedure follow होगा और yank करने के लिए भी कैसे अब जैसे मान लो मुझे three lines copy कर लिए ठीक है मैं क्या करूँगा three press करूँगा और double by तो अब ये three lines को copy कर लेगा और अगर मैं आपको बताओं तो आप यहां पर लिखावा भी देख सकते हो three lines yanked ठीक है तो कि three lines इसने copy कर लिए तो अब हम अपनी machine पर आते है ठीक है अब मुझे paste करनी है मैं चला ज 16 पे तो line 15 दिख रही है अब मैं जब जैसे ही small p press करूँगा तो आप देख रहो three lines जो थी ना वह उसने paste कर दी वहां से copy करी और नीचे paste कर दी तो यह हमारा होता है कि कोई भी number प्रेस करना है उसके बाद हमें yy press कर देना है तो उतनी lines हमारी copy हो ठीक है अब yw होता है जैस इंपॉर्टन के आई पर starting पर तो मैं जा करूँगा मुझे करना पड़ेगा y और w yw मैंने कर दिया ठीक है अब मैं last में आगया और यहां पर मैंने pre-press किया तो आप देख रहो कि line 16 तो इसने important paste कर दिया मतलब एक word को हमें अगर copy करना हो तो yw हम yw command मतलब हम press करेंगे ठीक पूरी वैसे के वैसे होईगी अब जैसे मान लीजे में यहां पर हूं ठीक है और मुझे यहां से copy करना है और यह line के end में करना है सिरफ इस line के end तक का copy करना है तो मैं कैसे करूँगा करूंगा और इसके साथ डालर साइन ठीक है जब मैं वाइड और डालर साइन करूंगा मैं लास्ट में सब का मैं भी प्रीपर इसके मतलब जहां पर यह से लिखा हुआ था तो उसके एंड तक इसने पेस्ट कर दिया अब फिर से करना है मैं चाहता हूँ यहां से कोपी करूं और इसके बैकवार्ड जाओ मतलब आगे ना जाओ मैं इसके पीछे जाओ और जहां पर लाइन की स्टार्टिंग है वहां से वहां तक मुझे कोपी करना है अब मैं कैसे करूंगा मैं simply प्रेस करूंगा उसके जीरो प्रेस करूंगा कीबोर्ड पे अब आपको दिख भी रहा होगा मेरा कर्जर मैं आपको दिखाता हूँ यहां पर आ गया ठीक है साइबर के सी पे ठीक है और था का पर फाइंड के डी पे तो मैंने जब कोपी किया वाई को जीरो के साथ इनिशलाइज करके तो यह कर्जर यहां पर आ गया मतलब कि मेरा यहां तक कोपी हो गया अब मुझे पेस्ट करना है तो मैं लाइन की सिच्टींद कर आता हूँ मैं यहां पर पेस्ट करता हूँ आप देख सकते हो कि पॉइंट का डी रहा गया बस उससे पहले का जितना था सारा कॉपी हो चुका है इसलिए रही है क्योंकि वहां पर हमारा कर्जर था अब यही सेम चीज हमारी दी कमान में फॉलो होती थी डीलीट में तो कट में भी यही से अब इसमें और भी ट्रिक्स होती है जैसे वाइं के साथ कैरट होता है ठीक है कैरेट संबल होता है अब यहां पर अगर मैं कॉपी करूं हो ना ओफर दाई यहां से यहां से मैं कॉपी करता हूं और लाइट के स्टार्टिंग तक तो यह जितना ब्लैंक स्पेस आप देख 0 प्रेस करता हूँ तो यह पीछे का क्योंकि यहां से पीछे तक का सारा copy करेगा और अगर मुझे यह ब्लैंक स्पेस नहीं copy करना मुझे non-white character तक चाहिए तो मैं carrot यूज़ करता हूँअ हमेचा तो इससे क्या होगा अब हमारा paragraph यहां से start है, यह white space को वो copy नहीं करेगा, और अगर मैं y के सथ 0 प्रेस करूँगा, तो वो यह white space तक भी ले आएगा, क्योंकि zero का काम क्या है, वो starting में चला जाएगा line की, backward direction में, मतलब starting में चला जाएगा, end में नहीं जाएगा, वो starting पर जाएगा, और अगर मैं y के सथ carrot करूँगा, तो वो भी starting पर जाएगा, बट वो white space को count नहीं करेगा, वो देखेगा, यहां पर सारा white space है, ब्लैंक space है, मैं यहां तक तो नहीं जाऊँगा, मैं over तक रहूँगा, जहां पर non white space है, मैं वहीं तक जाऊँगा, तो carrot वो काम करता है, अब मैं यहां से करके दिखा देता हूँ, मुझे simply क्या करना है, मैंने y press किया, और मैंने carrot को, मैंने press किया, तो आप देख रहो कि non white तक आ गया, और मैं last में गया, line 16 में मैंने paste कर दिय तो आप देख रहो, यहां पर यह paste हो गया, अब ऐसे ही मालनों मैं starting में हूँ, line की, ठीक है, और मुझे पूरा end of the file तक मुझे copy करना है, क्योंकि mostly कहते हैं, पूरी file की, जितनी भी line से सारी copy करके कहीं हो, और paste करो, ज्यादा तर scenarios में यह रहुता है, तो उसके लिए हमें ज discuss कर चुका हूँ, मुझे line के end पर जाना है, तो मैं क्या press करता हूँ, caps में shift g प्रेस करता हूँ, तो मैं line के end पर आ जता हूँ, मतलब यहां पर,あप समझाक करता है, line 16, मतलब यहां पर end है file, ठीक है, तो अब मुझे पूरा यहां तक copy करना है तो मैं कैसे करूँगा मैं simply क्या करूँगा मैं y press करूँगा और caps में g यह जितना भी इसमें content था file में पूरा का पूरा copy होगा तो मैं क्या कर तो last में जाके paste करता हूँ अब अब देख रहें जितना भी content है वो दुवार से पूरा paste हो चुगा है तो फिर मैंने यहां पर undo कर दिया अब मुझे अपनी मर्ची से अगर कुछ करनी हो मतलब lines copy करनी है तो वही नंबर के साथ हम 5 double y press करें कितने भी number जैसे 6 lines करनी है तो 6 double y तो 6 lines copy होगी उसके बाद paste कर सकते हैं thanks for watching my video please subscribe my channel for more videos and press bell icon button for new notification